दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं comparative politics के इवोल्यूशन के बारे में, कैसे ट्रेडिशनल से मॉडर्न अप्रोचेज आए, क्या वजहें थी कि ट्रेडिशनल की जगह मॉडर्न आना पड़ा और कैसे comparative politics as a discipline grow किया है। ये सारी बातें जानने के लिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं हूं संदीप सिंह और शुरू करते हैं comparative politics से। Comparative politics है क्या? जब भी हम वर्ड पे ध्यान देते हैं, politics जो हम जनरल आमतौर पे अंडरस्टैंडिंग है डिसीजन मेकिंग के बारे में, इंस्टीट्यूशंस के बारे में, कंपेरेटिव मतलब हम कंपेयर करते हैं, दो बेसिक चीज़ें हैं। तो ये उतना ही पुराना है जितना हमारी पॉलिटिकल थ्योरी है या पॉलिटिकल थॉट का आइडिया आता है। अब शुरुआत करते हैं comparative politics की जो बेसिक कंपैरिजन की कहानियां हैं वो अरिस्टोटल से शुरू होती हैं। उन्होंने 158 कॉन्स्टिट्यूशन को कंपेयर करके फिर बेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन कौन सा है कौन सा नहीं हो सकता, ये सारी बातें उन्होंने तभी करी थी। तो कहीं ना कहीं इसका ओरिजिन वहाँ देख सकते हैं। फिर जब मॉडर्न तौर पे आते हैं इसके मेथड के बारे में या उसके बारे में, टॉकवेली ने भी कुछ सिमिलर काम किया था। वो अमेरिका जाके, यूएस जाके वहाँ के मेथड को देख रहे थे, क्या हो रहा है वहाँ क्या नहीं हो रहा है। तो जब मॉडर्न तौर पे आते हैं तो इसको दो फेजेज में बांटा जाता है। एक फेज वो होता है जो वर्ल्ड वार 2 के पहले तक का है और दूसरा है जो वर्ल्ड वार 2 के बाद। तो एक तो ट्रेडिशनल जो पहले वाला है उसको ट्रेडिशनल बोलते हैं, जो नया तरीका निकल के आता है उसको मॉडर्न बोलते हैं। कुछ हिस्टोरिकल सिचुएशन ऐसी थी कि कुछ नए अप्रोचेज की ज़रूरत पड़ी, तो पहले ट्रेडिशनल को देखने की कोशिश करते हैं। तो मेथड में पहले ही बताया जा चुका कि जो ट्रेडिशनल मेथड थे वो कौन से मेथड थे। जब आप अरिस्टोटल की बातें करते हैं, प्लेटो की बातें करते हैं, पहले जितने भी थिंकर्स थे उनकी बातें करते हैं, तो वो सारे फिलोसफिकल लिखने की कोशिश कर रहे थे कि एक सही गवर्नमेंट क्या होती है, एक फिलोसफर किंग क्या होता है, एक सही राजा कैसे होता है, ये सारी बातें वो करने की कोशिश कर रहे थे। तो वो नॉर्मेटिव क्या होता है, मतलब क्या है उससे ज़्यादा क्या होना चाहिए पे बातें कर रहे थे। तो वो नॉर्मेटिव था, फिलोसफिकल था, पूरी की पूरी अंडरस्टैंडिंग। दूसरा जो डायमेंशन है 18वीं शताब्दी में जब आप देखेंगे कि लीगलिस्टिक और कॉन्स्टिट्यूशनल बातें कर रहे थे वो, मतलब 18वीं शताब्दी के पहले तक तो फिलोसफिकल ये सब बातें हो रही थी, लेकिन 18वीं शताब्दी से अभी तक जो फर्स्ट वर्ल्ड वार तक बातें हो रही थी वो लीगलिस्टिक कॉन्स्टिट्यूशनल बातें हो रही थी। चाहे आप GS मिल का देखें, बेंथम का देखें, मॉन्टेस्क्यू का देखें, ये लोग कैसी चीज़ों से डील कर रहे थे, separation of power, institution, laws, तो इस तरह की बातों से वो डील कर रहे थे। फिर आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर बहुत सारे चेंजेस आए और मॉडर्न मेथड आए हैं। ये तो बेसिक कहानी है, लेकिन क्यों आए हैं वो अगर आपको जानना है तो आपको समझना पड़ेगा कि ट्रेडिशनल मेथड में कमी क्या थी या क्या खास बातें थी। तो ट्रेडिशनल जो मेथड था comparative politics का वो बहुत नैरो था इस मतलब अपने स्कोप में, और केवल वो वेस्टर्न वर्ल्ड को कंपेयर कर सकता था, उसमें डाइवर्सिटी नहीं थी। वो एक ही तरह के सिस्टम थे, उन्हीं को आपस में कंपेयर कर रहा था। तो ये नैरो था क्योंकि डेवलपिंग जो सोसाइटीज़ है, जो कॉलोनियल सोसाइटीज़ थी, उनको कहीं ना कहीं स्टेट को स्टडी नहीं कर सकता था। फिर रीज़न ये था क्योंकि सब में सिमिलर लेवल ऑफ डेवलपमेंट था कि अगर ब्रिटेन और यूएस को कंपेरिजन करेंगे, सिमिलर सिस्टम है, एक जगह प्रेसिडेंशियल है, दूसरी जगह पीएम है, लेकिन जो मेथड है, जो बेसिक चीज़ें हैं वो लगभग लगभग सेम है।
फिर एक खास बात थी कि इसको बोला गया कि कंपैरेटिव गवर्नमेंट था, ना कि comparative politics. गवर्नमेंट और politics के बीच में जो फ़र्क है वो आपको थोड़ी देर में पता चलेगा, लेकिन कंपैरेटिव गवर्नमेंट का मतलब है केवल इंस्टीट्यूशनल तरीके से देखने की कोशिश कर रहा है कि गवर्नमेंट में क्या हो रहा है, कितने ऑर्गन्स हैं, एग्जीक्यूटिव का काम कैसे है, लेजिस्लेचर का काम कैसे है, कल्चर के डोमेन में नहीं जा रहा था, ये सोशियो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ के डोमेन में नहीं जा रहा था। तो ये कहने का गवर्नमेंट के बारे में था। लीगल इंस्टीट्यूशनल तक सीमित था क्योंकि लॉज और इन चीज़ों का स्टडी ये कर रहा था, और वैल्यू न्यूट्रल नहीं था कि लोग बताने की कोशिश कर रहे थे कि क्या सही है क्या गलत है, तो ये वैल्यू न्यूट्रल नहीं था, केवल बताने की कोशिश नहीं कर रहा था, साइंटिफिक तरीके से भी बताने की कोशिश नहीं कर रहा था। तो ये तो कमियां थी ट्रेडिशनल मेथड की, इसलिए कुछ नए मेथड की भी ज़रूरत पड़ी। अब जो फ़र्क हमने बताया था कंपैरेटिव गवर्नमेंट और comparative politics के बारे में, कंपैरेटिव गवर्नमेंट का मतलब है कि एक सेट ऑफ इंस्टीट्यूशन जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस और इन चीज़ों के बारे में स्टडी करें, गवर्नमेंट के बारे में पढ़ाई करें, गवर्नमेंट के बारे में बताएं। politics कहीं ना कहीं लार्जर होती है, ज़्यादा ब्रॉडर होती है, वो सोशल, इकोनॉमिक, कल्चरल और साइकोलॉजिकल चीज़ों के बारे में बात करेगी, फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों प्रोसेसेस के बारे में बातें करेगी कि कैसे होते हैं, और वो कॉन्स्टिट्यूशन के बियॉन्ड भी चीज़ें जो हो रही हैं, चाहे पॉलिटिकल कल्चर के डोमेन में हो गया, पॉलिटिकल सोशियोलॉजी के डोमेन में हो गया, वो सारी चीज़ें वो जानने की कोशिश करेगा। और फिर एक और फ़ायदा है पॉलिटिकल comparative politics का कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के बियॉन्ड पढ़ने की कोशिश करेगा, वो सिविल सोसाइटी देखेगा, कल्चरल फैक्टर देखेगा, डोमेस्टिक फैक्टर देखेगा और इंटरनेशनल फैक्टर्स भी देखेगा। तो कंपैरेटिव गवर्नमेंट से हमें comparative politics मूव करना था और इस वजह से भी हमें नए मेथड्स की ज़रूरत थी। कुछ और भी रीज़न है नए मेथड्स की, उनमें से एक बताया जा चुका है कि नैरो था स्कोप में, स्टैटिक था, बहुत ही डायनेमिक चीज़ों को स्टडी नहीं कर सकता था और नॉन कंपेरेटिव था, और इस वजह से उसे बोला गया है, जो ये तीन वर्ड आपको याद रखने हैं, एक तो इथनोसेंट्रिक या यूरोसेंट्रिक बोल दिया गया है, एक पेरोकियल बोल दिया गया है। यूरोसेंट्रिक मतलब है कि ये यूरोप में को बेस करके बनाया गया था, बाकी सोसाइटीज़ को वो अंडरस्टैंड करने के लिए नहीं बना था। इथनोसेंट्रिक है मतलब कुछ पर्टिकुलर पार्ट या एथनिक ग्रुप को कंसीडर करके बनाया गया था। फिर एक और जो कंडीशन वहाँ पे क्रिएट हो रही थी वो आपको समझना है कि क्या वजहें थी कि नए मेथड के निकलने की। तो उनमें एक बिहेवियरल मूवमेंट तो हम सबने पढ़ा है, जहाँ कि ये सवाल उठने लगा कि political science as a discipline उतने काम का नहीं है, क्योंकि ये साइंटिफिक मेथड यूज़ नहीं करता, उतनी प्रेडिक्ट करने की पॉसिबिलिटी नहीं है और बहुत ही एब्स्ट्रैक्ट है, बहुत ही नॉर्मेटिव है। तो ये चीज़ें क्वेश्चन हुआ। तो बिहेवियरल जो मेथड आए हैं उससे साइंस को लाने की कोशिश करी गई है कि एम्पिरिकल चीज़ों पर ग्राउंड करना है, जो चीज़ें ऑब्जर्व कर सकते हैं उनको देखना है, तो वो मूवमेंट आने लगा। एक रीज़न वो है। दूसरा, जो नई नई कंट्रीज़ बनने लगी, जैसे वो आज़ादी का भी दौर था, नई नई कंट्रीज़ निकलने लगी, तो उनको पढ़ने के लिए आप ट्रेडिशनल जो पढ़ाने के तरीके हैं या पढ़ने के तरीके हैं, समझने के तरीके हैं, उससे नहीं समझ सकते थे। तो इसलिए भी हमें बिहेवियरल जो टेक्निक है वो यूज करके जो नया सोशियो कल्चरल अंडरस्टैंडिंग बनाना था नई नई सोसाइटीज़ का, ताकि उनको हम गाइड कर सकें या कुछ लोग का कहना है कि उनको फिर से रूल कर सकें। इस वजह से भी comparative politics को नए डिसिप्लिन या नए मेथड का ईजाद करना पड़ा।
फिर जब मॉडर्न comparative politics की बात करते हैं तो जो हमने पहले ही बताया कि डीकोलोनाइजेशन के बारे में, emergence of third world countries एक बड़ा रीजन था इसके। और फिर जो ये कंट्रीज़ थी बहुत ही डाइवर्स थी, तो इनको अलग अलग जो पुरानी थ्योरीज थी वो इनफ नहीं होंगी, नई थ्योरीज हमको निकालनी पड़ेगी नए प्रैक्टिस नए टेक्स्ट के साथ। तो इसलिए भी हमें कहीं ना कहीं एक नया मेथड की ज़रूरत थी और तब आता है आपका मॉडर्न मेथड। अब मॉडर्न मेथड जो बिहेवियरल मेथड है उनसे प्रभावित होकर आता है। अब इसमें विद इन मॉडर्न मेथड बहुत अलग अलग तरीके के मेथड्स हैं, अप्रोचेज हैं, जिनमें एक सिस्टम अप्रोच हो गया जो पूरे के पूरे स्टेट को या पूरे कॉन्सेप्ट को या स्टेट को ही बोल लें, उसको पॉलिटिकल सिस्टम की तरह मशीन के तौर पे देखने करने की कोशिश करेगा। स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म कहीं ना कहीं उससे इंप्रूव करके फिर कोशिश करेगा समझने का कि हर सोसाइटी के कुछ निश्चित फंक्शन होते हैं जो अलग अलग स्ट्रक्चर परफॉर्म करते हैं और ज़रूरी नहीं कि एक ही स्ट्रक्चर हर जगह सिमिलर हो, उसमें डाइवर्जेंस हो सकते हैं, वेरी कर सकते हैं। पॉलिटिकल डेवलपमेंट अप्रोच कहीं ना कहीं ये बताने की कोशिश करेगा कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट इनफ नहीं है। पॉलिटिकल डेवलपमेंट का मतलब है कि स्टेट बिल्डिंग कैसे हो रहा है, कि जो आपके यहाँ स्टेट आपने बनाया है वो कितना मजबूत है। इंडिया के 1950 का दौर देख सकते हैं, लोकतंत्र कितना डेवलप हो रहा है, लोग कितना अवेयर हो रहे हैं चीज़ों के बारे में या लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं के बारे में, उन चीज़ों के बारे में पॉलिटिकल डेवलपमेंट बात करेगा। पॉलिटिकल मॉडर्नाइजेशन कहीं ना कहीं पॉलिटिकल डेवलपमेंट के एक स्टेप आगे है, क्योंकि पॉलिटिकल डेवलपमेंट कुछ की चीज़ों को बता देता है कि जो कि वेस्टर्न है, मतलब वो ऐसे लगेगा कि वो आइडियोलॉजिकल है, आइडियोलॉजी से ओरिएंटेड है, इसलिए डेमोक्रेसी प्रमोशन की बात करेगा, स्टेट बिल्डिंग की बात करेगा। तो पॉलिटिकल मॉडर्नाइजेशन उसका पोस्ट आइडियोलॉजिकल एक वर्जन है जो अर्बनाइजेशन के बारे में बातें करेगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन के बारे में बातें करेगा, सेकुलराइजेशन के बारे में बातें करेगा कि इस तरीके से भी सोसाइटी जो ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ हैं वो मॉडर्न सोसाइटी की तरफ बढ़ सकती हैं, और वो तरीके बताने की ये अप्रोच कोशिश करेगा। पॉलिटिकल कल्चर अप्रोच ये बताने की कोशिश करेगा कि केवल इंस्टीट्यूशन होना इनफ नहीं है, पॉलिटिकल कल्चर में लोगों का बिहेवियर क्या है, लोगों को वैल्यू सिस्टम क्या है, लोगों के नॉर्म्स क्या हैं, वो भी हमें समझना पड़ेगा किसी भी सिस्टम को प्रॉपरली समझने के लिए। पॉलिटिकल सोशियोलॉजी अप्रोच बात करेगा कि सिर्फ इंस्टीट्यूशन नहीं, आपको वहाँ पे caste, gender, class, ethnic group, इस तरह के फैक्टर्स पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए ताकि आप वहाँ की politics को बेटर समझ पाएँ। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में Yogendra Yadav, Jeffrey Lord, Paul Brass, ऐसे बहुत सारे थिंकर्स ने काम किया है कास्ट, रिलीजन और वोटिंग बिहेवियर पे। तो ये सब बेसिक बातें हैं। फिर उसके बाद पॉलिटिकल इकोनॉमी अप्रोच आता है जो कि बोलेगा कि केवल इंस्टीट्यूशन तक सीमित नहीं रहना, हमें इकोनॉमिक पॉलिसीज़ पढ़ना है, इकोनॉमिक पॉलिसीज़ कैसे politics को प्रभावित करती हैं, politics कैसे इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को प्रभावित करता है, ये सब अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में प्रणब बर्धन हो गए और भी थिंकर्स हैं जिन्होंने पढ़ा है लैंड रिफॉर्म को, ग्रीन रिवोल्यूशन को, इस तरह की चीज़ें भी वो कहीं ना कहीं कंपेरिजन में इंक्लूड करते हैं। तो ये सब बेसिक बातें हो गई मॉडर्न मेथड के बारे में। अब दोनों जो ये तो पूरा का पूरा comparative politics का एवोल्यूशन के बारे में बातें होगी। अब इनके एडवांटेज और डिसएडवांटेज पे बातें कर सकते हैं। एडवांटेज ये है कि नया नॉलेज गेन करते हैं, जब भी हम कंपेयर करते हैं तो हमें कुछ नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं। जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बोला जाता है कि उसने अलग अलग देशों के संविधान से लिया है, वो तभी पॉसिबल हुआ है जब हमने कंपेयर करा है। तो एक तो नॉलेज गेन करने का है, फिर अच्छी प्रैक्टिसेस जो होती हैं वो हम इवेल्युएट कर पाते हैं कि कहाँ पे कौन सी प्रैक्टिस अच्छी है या किसे हम सीख सकते हैं, अपने यहाँ पे लागू कर सकते हैं, चाहे वोटिंग को लेके है, चाहे अलग अलग जो इंस्टीट्यूशनल मेथड्स हैं उनको लेके है। फिर ऑब्जेक्टिविटी बढ़ाता है कि कहीं ना कहीं जब आप मल्टीपल चीज़ों को कंपेयर करते हैं तो चीज़ों को जो भी नॉलेज है वो कहीं ना कहीं बेटर गेन करते हैं। ये तो हो गया। लिमिटेशंस क्या हैं comparative politics की, वो भी बोला गया है कि रेंज ऑफ वेरिएबल्स, ये फैक्टर आपको ध्यान देना है कि जब भी आप कंपेयर करते हैं तो कोई एक फैक्टर तो है नहीं कंपेयर करने के लिए, आपके पास बहुत सारे फैक्टर्स हैं कंपेयर करने के लिए, तो इससे क्या कन्फ्यूजन नहीं होगा, ये एक सवाल उठता है बहुत लोगों का। और सारे जो फैक्टर्स हैं जब आप कंपेयर करते हैं तो आप कंपेरिजन के लिए कुछ बेसिक ग्राउंड होना चाहिए कि आप उनको क्वांटिफाई कर पाएंगे, तो क्या सारे फैक्टर्स को आप क्वांटिफाई कर पाएंगे, ये एक सवाल उठता है। सफिशियंट इन्फॉर्मेशन है कि नहीं, ये एक दूसरा सवाल उठता है कि बहुत सारी कंट्रीज हैं, अगर आप नॉर्थ कोरिया के ऊपर कुछ रिसर्च करना चाह रहे हैं, कंपेयर करना चाह रहे हैं, तो आपके पास डेटा ही नहीं होगा। बहुत सारी चाइना के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो उतना डेटा नहीं होगा क्योंकि वो उतना इन्फॉर्मेशन ही नहीं देंगे। फिर प्रॉब्लम ऑफ ऑब्जेक्टिविटी, कि बहुत बार क्या होता है कि जब भी बाहर की कोई दुनिया है या बाहर के लोग हैं, वो कास्ट को देखेंगे, रिलीजन को देखेंगे या बाकी चीज़ों को देखेंगे, तो वो वैसे नहीं देख पाएंगे जैसे इंडियन लोग देखते हैं। तो जो ऑब्जेक्टिविटी का इशू है, एक बायस का इशू है, वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। और चौथा जो क्रिटिक किया जाता है कि डिसिप्लिन का जो नेचर है वो बहुत डायनेमिक है, तो चीज़ों को आप तभी ज़्यादा बेटर कंपेयर कर पाएंगे जब चीज़ें स्टैटिक होती हैं। मतलब अगर आपको बताना है कि यहाँ पे इतना ऐसे है, वहाँ पे वैसे है, तो जब तक आप बताएंगे तब तक दूसरा बढ़ जाएगा। तो डायनेमिक नेचर होने की वजह से भी कंपेरिजन बहुत डिफिकल्ट है। तो ये सब बेसिक बातें थी एवोल्यूशन के बारे में, comparative politics के बारे में और उसके इतिहास के बारे में। इस वीडियो में इतना ही। लगातार अभी सिस्टम अप्रोच या जितने भी मॉडर्न अप्रोच हैं उसके लगातार आपको वीडियोज़ मिलेंगे, सारे वीडियोज़ आप देखिए, आपको हेल्प करेंगे वो। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।